नमस्कार, आज होली के इस पावन अवसर पर मैं सभी को बधाई रेती हूँ और मैं आज आपको एक सिंपल तरीके से धंड़ाई किस तरह से बनाते हैं वह मैं आपको बताती हूँ जिसके लिए हमें चाहिए दूद, चेनी, काजू, गुलाब के पंखुडियां, खर्बूजे के बीच, खस-खस, बादा, काली मिर्च, सौंफ, हरी लाइची और गुन-गुने दूद में थोड़े से केसर भिगोए हुए हैं अब मैं आपको बताती हूँ कि कितनी कॉंटिटी में हम लोग इसे लेकर इसका पाउडर बनाएंगे जैसे कि हमें एक चम्मच गुलाब की पंखुडियां, दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच हरी राइची एक चम्मच खस-खस और एक चम्मच खरबुजे के बीच, बादाम एक चम्मच, काजू एक चम्मच, इसे हम काजू और बादाम को हम अपने इच्छा अनूसार बढ़ा सकते हैं, अब हम इसका पाउडर बनाते हैं इस तरीके से यह पाउडर तयार हो गया है, अब इसका इस्तुमाल हम लोग विभिन तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि मुझे एक सिंपल तरीके से थंड़ाई बनाना है, तो इसे हम दो चम्मच मिक्सी एक जार में, दो चम्मच पाउडर डालते हैं, दो चम्मच शक्कर डालते ह शक्कर भी अपने इच्छा अनुसार है अब इसे हम थोड़ा दूद डाल कर मिक्सी चला लेते हैं बट देखिए चर्ण करने के बाद हम लोग को यह मिश्रण मिलता है अब इसे हम एक सुन्दर से ग्लास में पोर करेंगे अब इस पर हम थोड़े से केसर गुलाब के कुछ पंखुणियां बादाम और काजु अब यह सब होने के लिए तैयार है दूसरी तरीके से भी हम लोग इसे सौफ कर सकते हैं जैसे कि इस पर हम लोग अपने मन पसंद आईस क्रिम डाल के सौफ कर सकते हैं उस पर हम लोग केसर बादाम गाजु गुलाब के कुछ पंखुणियां थोड़े से पिंच ओफ पाउडर दीजी आपके लिए तैयार है। थंड़ाई इसका मैं आनंद उठाती हूँ तब तक आप नीचे लिखे हुए रेसिपी को ट्राइ कीजे यदि आपको यह रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक कीजे और अपने व्यूस हमें बताईए नमस्कार